हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Saraswati English classes में। मैं Sameer Singh लेकर आया हूँ आज आपके लिए Class 7th का Honeycomb का ये लेसन है 4, जिसका नाम है the ashes that made trees bloom. यानी इसका मतलब होता है कि राख, ऐसी राख जो पेड़ को खिला दे, जो सूखे पड़े हुए पेड़ को हरा बना दे। तो ऐसा क्या चमत्कार है इस राख में, हम इस स्टोरी में चलेंगे पढ़ने के लिए। पहले मैं आपको इस स्टोरी के बारे में कुछ बता दूं, फिर हम चलेंगे स्टोरी को कंफर्म करने। स्टोरी को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस स्टोरी में हम सबसे पहले राइटर के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा ब्रीफ में। उसके बाद हम चलेंगे कैरेक्टर्स के बारे में जानेंगे, कौन-कौन से कैरेक्टर्स इस स्टोरी में हैं, और फिर उसके बाद चलेंगे हम, अ, बैकग्राउंड में, यानी कि ये कहानी कब लिखी गई, ये कहानी कहाँ से, आ, बनाई गई है, इसकी उत्पत्ति क्या है, किस देश की कहानी है ये, ताकि आपको कुछ अच्छे से समझ में आए ये स्टोरी। तो चलते हैं, सबसे पहले स्टोरी को शुरू करते हैं, अ, राइटर के बारे में जानने के लिए। ये है हमारे राइटर महोदय जिनका नाम है विलियम इलियट ग्रिफिस। ये, आ, यूएसए के हैं, यानी कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की ये निवासी थे। अठारह सौ तिरालीस में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस सौ अट्ठाईस में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये न केवल एक ऑथर थे बल्कि एक एजुकेटर भी थे, यानी कि प्रोफेसर भी थे ये अपने यूएसए के यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस में। तो चलते हैं स्टोरी के बारे में कुछ बात कर ले। जो ये स्टोरी है ऐसे राख वाली स्टोरी, ये नॉर्मली आपको बता दूं मैं कि ये जापान की स्टोरी है, जापान की। और ये स्टोरी राइटर ने 1880 में लिखा था, क्योंकि राइटर खुद जापान में 2-3 साल बिताया था, वहाँ पढ़ाया भी था राइटर, तो इसलिए राइटर जापान के बारे में जानता था, वहाँ के कल्चर संस्कृत के बारे में जानता था। इसलिए राइटर ने 1880 में कुछ, अ, कहानियों का एक बुक लिखा जिसका नाम था Japanese, Japanese fairy, F A I R Y, fairy tales, sorry tales नहीं, world, W O R L D, world, Japanese fairy world नामक एक बुक लिखा जिसमें ये स्टोरी भी थी जो 1880 में, अ, लिखी गई थी। कलर चेंज कर दे इसका ताकि आपको साफ दिखे। बिल्कुल इस स्टोरी में मैं आपको बता दूं कि नॉर्मली कितने कैरेक्टर्स हैं। इसमें एक कैरेक्टर है ये दो लोग, ये दो ईमानदार कठिन परिश्रम करने वाले बूढ़े कपल हैं, यानी कि पति और पत्नी हैं, बूढ़े हो चुके हैं, इनके बच्चों का कोई लता पता नहीं है। ये ईमानदार हैं, बहुत ही कठिन परिश्रम करते हैं, दिन रात करते हैं, सुबह से शाम करते हैं। ये बहुत ईमानदार हैं, इनके दिल में किसी के लिए कोई द्वेष भाव, कोई ईर्ष्या नहीं है। इनका एक पेट है, एक पालतू जानवर है जो कि एक डॉग है जिसका नाम है मुको।
एम यू के मुको। चूँकि जापानी, अ, सब कहानी है इसलिए इसके नाम भी ऐसे ही है, मुको। तो सिर्फ इसमें डॉग का ही नाम कंफर्म है, मुको। और जो एक और कैरेक्टर है वो है एक पड़ोसी का, जो पड़ोसी दुष्ट है, बल्कि एक नहीं बल्कि दो लोग हैं। जैसे ये दो लोग हैं पति पत्नी बहुत अच्छे हैं, वैसे एक और जोड़ा है पति पत्नी का, वो बहुत दुष्ट है। तो इस तरीके से ये दो, इनका एक डॉग मुको और इनके दो पड़ोसी पति पत्नी हैं, वो भी बूढ़े हैं इन्हीं के तरीके से, लेकिन वो दुष्ट हैं, वो बहुत लालची हैं, बहुत ही बेईमान किस्म के व्यक्ति हैं वो। तो इस तरीके से स्टोरी को मैंने आपको नॉर्मली समझाया। अब हम चलते हैं, कंफर्म करते हैं स्टोरी के बारे में। एक बार कहीं जापान में एक वृद्ध दंपति रहता था, जैसे कि मैंने आपको बताया पति पत्नी रहते थे ये दो लोग। उनके पास एक पालतू कुत्ता था, पालतू कुत्ता। उनके पास कोई संतान नहीं थे। वे कुत्ते से ऐसे प्यार करते थे मानो वह कोई आदमी का बच्चा हो। कुत्तो, कुत्ते का नाम मुको था, एम यू के ओ। दयालु दंपति, जो ईमानदार दंपति थे, वे कुत्ते को अपने निजी हाथों से, फॉक से, कांटों से मछली खिलाते थे। ये, ये उसके लिए आलीशान बिस्तरा लगाते थे। बदले में वह कुत्ता भी अपने मालिक से बहुत प्यार करता था। समय बीतता गया। चूंकि बूढ़ा व्यक्ति जो था वो एक राइस फार्मर था, चावल, अ, की खेती करने वाला किसान था। हर सुबह, हर प्रातः मुको उसके पीछे पीछे खेतों तक जाया करता था। एक बगुला किसान के कदमों के पास चलता हुआ कीड़े पकड़ता रहता था। अपने मालिक की तरह कुत्ता भी उस पक्षी को कभी हानि नहीं पहुंचाता था। तो इस पक्षी को ना ही मुको हानि पहुंचाता था और ना ही ये ईमानदार किसान हानि पहुंचाता था। वो आराम से आता पक्षी बगुला और आराम से कीड़े मकोड़े खा करके फिर वहां से चला जाता। एक दिन कुत्ते ने अपने पंजे, पंजे बूढ़े आदमी के टांगों के बीच में डाल दिया, क्योंकि वो इशारा कर रहा था अपने मालिक को कहीं लेके जाने के लिए। अपने सिर से वह पीछे किसी स्थान की ओर संकेत करने लगा। अब अपने पालतू जानवर का दिल रखने के लिए बूढ़ा आदमी उसके पीछे पीछे चल दिया। वहां से थोड़ी ही दूर पर कुत्ता रुक गया और वह एक जगह रुक करके खरोचने लगा जमीन को। अपने पालतू की सहायता करने के लिए बूढ़े ने अपनी कुदाल को, अपने फावड़े को लिया और वहां खोदना शुरू कर दिया। यह है कुदाल फावड़ा। जैसे खोदा उसने, उसके सामने सोने का ढेर था, क्योंकि जमीन में सोना गड़ा हुआ था। इस प्रकार से जो वृद्ध युगल था, जो ये दंपति थे, पति पत्नी, ये धनवान हो गए। धनवान हो गए लेकिन कंजूस नहीं थे, इसलिए इन्होंने अपने मित्रों को दावत दिया, खाने पर बुलाया, अच्छे खासे उनका उनका आवभगत किया, और अपने गरीब पड़ोसियों की इन दोनों ने सहायता किया। देखिए यहाँ पे है, लोग खिला रहे हैं और खाना भी खिलाया और पैसे दे करके भी लोगों की सहायता की। चूँकि मैंने आपको बताया कि उसी गांव में एक ऐसा दंपति भी था, एक ऐसा जोड़ा था, बूढ़ा पति बूढ़ा पत्नी, कि जो बहुत दुष्ट थे। ये ईर्ष्या करते थे उन दो अच्छे बूढ़े और बूढ़ी पर। वे उस कुत्ते को अपने बगीचे में ले गए। इन लोगों को पता चला कि ये धन कुत्ते के कारण हुआ, तो ये अपने बगीचे में ले आए। उन्होंने उस कुत्ते के सामने अच्छा अच्छा भोजन रखा, उसको खिलाने की बहुत कोशिश की, पर कुत्ता ने कुछ नहीं खाया और ना ही वो वहां से हिला। ये चाह रहे थे कि उन्हें भी कुत्ता लेकर के कहीं जाए और वहां पर उनको जब वो खरोचे तब जमीन को ये खोदेंगे, उनको भी गड़ा हुआ सोना मिलेगा। पर कुत्ता वहां से बिल्कुल नहीं हिला। अब ये लोग जब देख लिए कि कुत्ता जो है वो यहाँ से हिल नहीं रहा है, तो कुत्ते को घसीट कर घर से बाहर ले गए। वे उसके साथ चलते रहे, चलते रहे, चलते रहे। जब कुत्ते को लेकर के कहीं चले गए ये लोग, कुछ दूर पहुंचे ये लोग, तो एक ताड़ के पेड़ के पास कुत्ता जो है उन लोगों को मूर्ख बनाने के लिए जमीन खुरचना शुरू कर देता है। वो जो दुष्ट युगल थे, जो दुष्ट पति पत्नी थे, वे खुश हो गए। उन दोनों ने जमीन खोदना शुरू कर दिया। उन्हें वहां सोना चांदी नहीं मिला, बस एक मरा हुआ बिल्ली का बच्चा मिला जिसकी दुर्गंध हवाओं के माध्यम से हर जगह फैल रही थी। उस बूढ़े दंपति को बड़ा गुस्सा आया। उन्होंने उस कुत्ते को मार डाला। औरत ने कुल्हाड़ी से, औरत ने उस फावड़े से उसके गले को काट दिया और फिर उन्होंने उसे उसी गड्ढे में जो खोदा था जिसमें बिल्ली थी उसी में फेंक दिया और उस मुर्दा जानवर के ऊपर उन्होंने मिट्टी डाल दी। जैसे ही पता चला उस बूढ़े आदमी को कि उसका पालतू जानवर जो था, जिसने उसे धनवान बनाया, जो उसका बच्चा था, वो मर गया है, ऐसा दुखी वे हुए मानो कि उनका बेटा खुद उनसे बिछुड़ गया हो। वह उस स्थान पर गया, वो बूढ़ा उस स्थान पर गया जहां उसका पालतू दफनाया गया था। बड़ी देर तक वह वहां विलाप करता रहा। उसने अपने बहुत, उसने बहुत सारे प्यारे प्यारे नामों से उसको ऐसे बुलाया मानो कि वो जीवित हो। उस रात भयानक रात थी। उस रात उस व्यक्ति ने अपने कुत्ते को सपने में देखा। कुत्ते ने उससे कहा कि वह ताड़ को, जिस ताड़ के वृक्ष के पास उसको दफनाया गया था, उसको लिटाया गया था, उसको गाड़ा गया था, वहां जाए, ताड़ को काट करके उससे, ताड़ से ही एक ओखली बनाए। उसने उसे लकड़ी की एक चक्की मील बनाने को भी कहा। कहा कि ताड़ के वृक्ष को काटो, ओखली बनाओ, चक्की बनाओ। जैसा उसने कहा था बूढ़े ने वैसा ही किया। उसने उस पेड़ को काट दिया। उस पेड़ से उसने बड़ी मेहनत से लकड़ी का एक छोटा सा कटोरा बनाया, जैसा कि आप इस फिगर में देख सकते हो। फिर उसने लंबे हैंडल वाला लकड़ी का एक मूसल बनाया। आपको बता दूं मैं इस तरीके से, आपने देखा होगा ऐसा मूसल। तो इस तरीके से उसने मॉर्टर, इंग्लिश में इसे कहते हैं mortar, mortar for rice pastry. इसमें चावल, उबला हुआ चावल डाल देते हैं और फिर इसको, अ, हाथ से या किसी और तरीके से इसको, कहीं कहीं पैर से भी होता है टाइप का, तो उससे इसको कूचते हैं और फिर वो पास्ट्री बनाते हैं उसका। तो इस तरीके से, अ, उसने एक बनाया ये ओखली, और ये आपका है हैंड मिल, चक्की टाइप का, जिसमें आप बीन डाल करके, कोई बीज डाल करके उसका बुरादा टाइप का यहाँ जैसे कि है निकल रहा है, वो निकाल सकते हो। तो ये दो तरीके का उसने, अ, कहा। तो चूंकि ये, अ, आधुनिक आपको दिखा रहा हूँ मैं हैंड मिल, हैंड चक्की, हाथ चक्की, लेकिन जो वो बनाया वो कुछ अलग तरीके का था, वो पुराना था। चूंकि ये कहानी 19वीं शताब्दी की है इसलिए वो थोड़ा इससे अलग था। तो दोनों बूढ़े बूढ़ी ने इस तरीके से बनाया और एक शाम जब नया साल नज़दीक आया तब बूढ़े ने कुछ चावल उबाल करके पेस्ट्री बनाने के बारे में सोचा। उन्होंने लकड़ी की ओखली में उबला हुआ चावल डाला। इसका गुथा हुआ आटा बनाने के लिए बूढ़े ने उसे मूसल से कूचा। उसने इस मूसल से इसने कूचना शुरू कर दिया और जैसे ही कूचा, पेस्ट्री पकने के लिए तैयार थी। अचानक से पेस्ट्री के बदले सोने के सिक्के के ढेर में बदल गया वो। वो चावल जो उबला हुआ चावल था जिसको वो कूच रहा था वो सिक्के में बदलने लगा। वो आटा जो गुथा हुआ था चावल का वो सिक्के में बदल गया, सोने के सिक्के में। बूढ़ा खुश हुआ। बूढ़ी जो औरत थी उसने भी अपने हाथ चक्की उठाई। वो हाथ चक्की कुछ इस तरीके की थी और उसने उसमें बीन, मैंने आपको बताया बीज, बीन सॉस डालकर इसे पीसना शुरू कर दिया। जैसे हमारे यहाँ गेहूं, इसी से चक्की से गेहूं पीसा जाता था पहले, लेकिन उसमें जैसे मानो कि सोने की वर्षा सी होने लगी, यानी कि उसमें आटा न गिर करके बीन जो है, जो बीज है उसका पिसा हुआ बुरादा पाउडर न गिर करके उसमें से मानो कि सोने की वर्षा होने लगी। उसी समय वो ईर्ष्यालु जो पड़ोसी था वो खिड़की से झांक रहा था। उसने सोचा कि क्यों ना मैं इस बूढ़े दंपत्ति को मूर्ख बना करके चक्की उधार ले लूं और फिर हम भी ऐसे ऐश करेंगे। बूढ़े दंपति से वो मांगने का निश्चय किया और उसने मांग भी लिया। बूढ़े आदमी से जब वो मांगने आया तो वो बूढ़े आदमी ने उसको दे दिया। भला मानुष ये सोच करके कि चलो सबका उपकार हो, उस बूढ़े दंपति ने तुरंत ही अपनी चक्की पड़ोसी को दे दी। उस आदमी ने चावल कूटना शुरू कर दिया घर में जा करके, और उस औरत ने चक्की पीसना शुरू कर दिया, वो बूढ़ी दुष्ट औरत। पर इस बार पेस्ट्री और सॉस कीड़ों में बदल गए। कीड़ों में वो कीड़ा बदल गया, वो सोना नहीं हुआ, कीड़ा हो गया। उन लोगों ने जब ऐसा देखा उनको बहुत गुस्सा आया। उन लोगों ने उस चक्की को टुकड़े टुकड़े करके उसको जलाने के लिए लकड़ी बना दिया कि इसको जलाएंगे, ठंडी का समय चुकी है, तापेंगे इसका, बहुत बेकार चीज़ है ये। पड़ोसी को लौटाया नहीं, उसको काट दिया, जैसे कि डॉग को काटा था। उस दयालु, चूंकि आपको यहाँ पता है कि ये बंदा देख रहा है, उस दयालु बूढ़े व्यक्ति को फिर से उस रात सपना आया। उसने सपने में देखा कि कुत्ते की आत्मा ने उसे बताया कि जो मिल, जो चक्की तुमने उस बूढ़े आदमी को दिया था, उसने उसे जला दिया है। फिर उस, उसने कुत्ते ने पूछा अपने मालिक से, कहा कि जा कर के उस बूढ़े आदमी से उस रात को, उस राख को लेकर के आओ, जिस लकड़ी को, जिस चक्की के लकड़ी को उसने जला दिया है, उसकी राख बची होगी, तो उस दुष्ट आदमी से राख लेकर के आओ और उसे जो पेड़ सूख चुके हैं आपके बाग में उस पर फेंक दो और वह फिर से खिल उठेंगे। बूढ़ा आदमी जो सपने में देखा था, उसने अब उसी रात जा करके अपने पड़ोस के घर पर उसको मांगने के लिए वो चला गया। तो देखा कि ये लोग जो हैं उस लकड़ी को जला करके अलाव ताप रहे हैं, पैर, पैर सेक रहे हैं, हाथ सेक रहे हैं। दोनों जो बुरे ओल्ड कपल थे वे तो फायर प्लेस के सामने बैठकर अपने हाथ पैर को सेक रहे थे और वह भी उस लकड़ियों के गट्ठर से जो मिल के लकड़ियाँ, लकड़ियाँ से बनी थी, जो उन्होंने उस अच्छे भले मानुष से लिया था। उस बूढ़े आदमी ने उनसे कहा कि मुझे मेरे लकड़ियों के राख दे दीजिए, आप चूँकि काट दिए हो, मैं आप, आपको कुछ नहीं बोलूँगा, बस आप मुझे राख दे दीजिए। ये निर्दय जो, निर्दयी जो बूढ़े आदमी थे ना, ये बूढ़ा आदमी बोला कि ठीक है, अच्छा जा, जा ले ले अपनी राख, राख लेना है तुझको, बेकार सा सामान दिया था तूने मुझे। तो ऐसे डांटते हुए उसने बोल दिया। बूढ़ा आदमी जो था एक बकेट लिया था, उस बकेट में उस राख को वो भर लेता है पूरी तरीके से और फिर अपने घर लेकर के चलाता है और फिर अगले दिन अपनी पत्नी को अपने बगीचे में लेकर के जाता है और सूखे हुए पेड़ों पर उस ठंडी के मौसम में राख जो उसके हाथ में था वो उठा करके फेंक देता है। जैसे ही राख पेड़ों पर पहुंचती है, वो देखता है कि पेड़ों पर पत्ते और फूल खिल उठते हैं। फूलों की खुशबू पूरे गांव में बिखर जाती है। गांव वाले आ, उस रहस्य को देखने के लिए वहां आ जाते हैं। वो आश्चर्य में हैं कि ऐसे कैसे हो गया, पेड़ जो सूखा था वो कैसे हरा भरा हो गया, फूल इसमें कैसे आ गए, वो भी तत्काल तुरंत, और खुशबू इतनी अच्छी तरीके से कैसे फैलने लगी। इस तरीके से इस बूढ़े आदमी ने जो कारनामा किया, गांव वाले जो थे वो बहुत ही आश्चर्य में पड़ गए। जब ये बात इस शालू आदमी को पता चली, जो वो बूढ़ा आदमी था, उसने जब सुना यह बात तो उसने भी, चूंकि उसके घर पर ही राख पड़ी थी, तो जो राख बची हुई थी उसने बचे हुए राखों को इकट्ठा कर लिया। एक समय ऐसा आया जब उस गांव से वहां के राजा गुजर रहे थे। राजा अपने रानी के साथ थे।
कहा जाता है कि वो समय डेमियोज के नाम से जाना जाता है। डेमियोज लिखा होगा आपके बुक में पहले ही, पहले ही लाइन में, D A I M I O S. Japan में डेमियोज का मतलब होता है धनी लैंड ओनर्स, यानी कि जमींदार जो धनी थे। तो जो जमीन, जमींदार थे, जो धनी थे, वो उस एक छोटे से राज्य के राजा के नाम से भी जाने जाते थे। तो वो जो राजा थे या बड़े धनी जमींदार थे, वो गुजर रहे थे उस बूढ़े आदमी के गांव से होकर के जा रहे थे वो अपने रानी के साथ। तो जो अच्छा वाला आदमी था, जो ईमानदार आदमी था, वो पेड़ पर ऊंची डाली पर चढ़ गया और इंतजार करने लगा राजा का कि वो राजा वहाँ से गुजरे। जैसे कि आप देख रहे हो कि यहाँ पर ये बैठा हुआ है और राख हाथ में लिया हुआ है और राजा की सेना आ रही है। वहाँ का रिवाज था एक कि जब वहाँ का राजा कहीं से गुजरता तो सभी लोग अपने खिड़कियाँ बंद करके सड़क के किनारे हाथ जोड़ करके घुटने के बल बैठ करके राजा को सलाम करते थे। एक आदमी जो सबसे आगे था घोड़े पर बैठा हुआ, वो आदमी जो खड़े हुए लोग थे उनसे बोलता, get down on your knees, यानी सभी लोग अपने घुटनों पर बैठ जाओ। तो जो जो लोग बैठे नहीं होते, जो रास्ते में खड़े रहते, वो अपने घुटनों पर बैठ जाते। ये बूढ़ा आदमी चूंकि पेड़ पर चढ़ा था तो ये बैठा तो वैसे ही था, वो हाथ में हाथ में राख लिया था। जैसे ही राजा उस पेड़ के नीचे से पहुंचा, उसने उस राख को उठा करके राजा के सामने ही एक डाली पर, आप देख सकते हो ये डाली जो राजा के सामने ही झुकी हुई है, उस पर फेंक दिया। और जैसे ही डाली पर फेंका, डाली फूलों से लद गई, डाली जो थी वो गुंजायमान हो गई। तो राजा चूंकि देख रहा था ये सवार होकर के घोड़े पर अपने, चूंकि बुक में आपके पालनक्वीन लिखा है, पालकी लिखा है, बट पालकी हो या घोड़ा हो राजा देख लेता है। खूबसूरत फूलों की महक उसे अच्छी लगती है। उसे लगता है कि ये अजीबो गरीब कारनामा बूढ़े ने कैसे किया। बूढ़े आदमी को नीचे उतारा जाता है, उसने राजा के सामने फिर से वही कारनामा किया। राजा खुश होकर के उसे ढेर सारे इनाम देता है और ये भी कहता है कि तुम जो है, इनाम देखिएगा, कहता है कि तुम मेरे राजमहल में भी आओ, वहाँ पे भी आ, मैं निमंत्रण देता हूँ, हम तुम्हें इनाम देंगे, कुछ तुम्हारे कारनामे वहाँ भी देख लेंगे हम। जब ये बात उस बूढ़े गंदे आदमी, बुरे आदमी, बेईमान आदमी को पता चली तो उसने भी कुछ दूर जा करके एक पेड़ की डाली पर बैठ गया, कुछ दूर कि राजा इधर से जब होकर गुजरेगा मैं भी वही कारनामा करूंगा, क्योंकि मेरे हाथ में भी वही राख है। जाहिर सी बात है राजा मुझे भी धन देगा। ये लालची आदमी जा करके बैठ गया, राजा के आने की प्रतीक्षा करने लगा। राजा वहां से गुजरा, जैसे गुजरा बूढ़े आदमी ने वो राख उठा करके राजा के सामने वाली डाली पर फेंक दी। पर आश्चर्य, आश्चर्य कि ये राख अब एक भी फूल खिला नहीं सका। हवा के चलने के कारण राख धूल की तरह उड़कर राजा और रानी की आंखों, कानों में एवं नाक में भी पड़ गई, जिससे उन लोगों का दम घुटने लगा।
अब जो व्यक्ति आगे घोड़े पर चल रहा था उसने उस बूढ़े आदमी को नीचे उतारा, घसीटते हुए उसे खींच करके नीचे लाया और खूब पीटा, इतना पीटा कि वो मर गया और वो लोग, राजा लोग और वो आदमी सब चले गए। इस प्रकार से कुत्ते की मृत्यु का बदला पूरा होता है और बूढ़ा आदमी और उसकी पत्नी अपने बाकी बचे हुए जीवन को आनंद से व्यतीत करने लगे। स्टोरी खत्म होती है। आशा है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। चलते हैं SOLUTION की तरफ, जो बुक में आपके क्वेश्चंस है उसका आंसर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, आपको आसानी होगी। ये है पेज नंबर 60 का पहला, ये है दूसरा क्वेश्चन, ये दूसरे का जो है आंसर यहाँ लिखा हुआ है, आप इसको चेक करते रहिएगा। ये working with text page number 63 में है, पहला दूसरा तीसरा, ये तीसरे का सेकंड पार्ट, ये पेज नंबर 64 में है चौथा क्वेश्चन, उसका आंसर। ये वर्किंग विद लैंग्वेज है जिसमें क्वेश्चन आंसर दोनों लिखा हुआ है, ये इसका आंसर है, ये क्वेश्चन है। आ, ये है 65 का क्वेश्चन और आंसर सेकंड क्वेश्चन, ये थर्ड क्वेश्चन और थर्ड क्वेश्चन का आंसर, और ये 6 बचा हुआ पार्ट, फिफ्थ सिक्स, फिफ्थ उधर है, सिक्स्थ ये है। पेज नंबर 66 का ये क्वेश्चन है और ये आंसर है, और ये आपके फिफ्थ क्वेश्चन है, यहाँ पे फिफ्थ क्वेश्चन है और आगे चल करके ये है आपका सिक्स्थ क्वेश्चन। तो इस तरीके से ये स्टोरी खत्म होती है, क्वेश्चन आंसर खत्म होते हैं। विश्वास है आपको ये पसंद आया होगा। लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अपने दोस्तों को शेयर जरूर करना ताकि स्टोरी उनको भी समझ में आए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching the video.